स्वागते दोस्तों आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों अगर 125 सिसी में बाइक लेने के सोचते हैं तो 125 सिसी में कई सारे बाइक ओप्शन देखने को मिलता है लगबग 125 सिसी में 9-10 बाइके आती है तो ऐसे में दोस्तो एक बाइक को चुनना काफी मुश्किल हो जाता है कि कौन सी बाइक हमारे लिए परफेक्ट रहेगा तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कौन सी बाइक आपके लिए परफेक्ट रहेगा सबसे पहले मैं बता देता हूँ 125 CC में Honda की तरफ से 2 बाइके आता है Hero की तरफ से 2, Bajaj की तरफ से 3, TBS की तरफ से 1 और KTM की तरफ से 2 बाइके यहाँ पर दोस्तों KTM की बाइक की बात नहीं करेंगी क्योंकि KTM की बाइक थोड़ी महंगी आती है बात करेंगे 125 CC में जो Commuter Singment की बाइक है उसकी बात करेंगे जिसमें आपको थोड़ा mileage भी अच्छा मिल जाए और लगबग 1 लग तक की प्राइज में आपको देखने को मिल जाती है उसकी बात करेंगी वैसे अगर KTM की बाइक लेना चाहते हैं तो KTM Duke आपको लगबग 1 लग 25 जार, 1 लग 80 जार तक की ओन रोड प्राइज पढ़ेगा जबकि RC 125 आपको लगबग 2 लग 10 जार, 2 लग 15 जार तक की ओन रोड प्राइज पढ़ेगा सबसे पहले मैं आपको बता दिता हूँ जितने भी 125cc के बाइक आती है थोड़े बहुत स्पेक्स, माइलेज और प्राइज के बारे में बात कर लेंगे फिर वीडियो को लाश्ट में आपको बताऊँगा की कौन से बाइक आपको किस मामले में किस परपस से लेना चाहिए सुरगात करते हैं सबसे कम दावों में जो 125cc के बाइक आती है CV साइन और सूपर स्फिलेंडर ये दोनों बाइके लगबग एक ही प्राइज में आता है लगबग 87,000 से लेकर 88,000 नवासी जा तक के ओन रूट प्राइज आपको ये दोनों बाइकों में देखनों को मिल जाएगा ये दोनों बाइके उनके लिए परफेक्ट रहेगा ज्यादा अग्रेसिब डियाइन नहीं चाहिए तो उनके लिए परफेक्ट रहेगा क्योंकि इसकी डियाइन देख सकते हैं दोनों बाइकों की काफी क्लासिकल लुक और काफी इमने तक सिंपल लुक देखनों मिलेगा दोनों बाइकों में फुली डिटल मीटर देखनों मिलेगा और हैडलेम की बात करते हैं तो LED नहीं मिलेगा हैलोजन बलत देखनों मिलेगा फीचर्स की बात करते हैं तो ये दोनों बाइकों में आपको कोई ज़्यादा फीचर्स देखनों नहीं मिलेगा तो मैं अपना बेक्तियत बता हूँ तो cv sign 125 आपके लिए बेस्ट रहेगा क्योंकि यह बैक में आपको थोड़ा सा मायलेज ज्यादा मिल जाएगा ज्यादा मिल जाएगा यानि की गाड़ी को जो शुरुवाती लॉंच करते हैं तो जटके मारके ओड़ती है यह मुझे काफी पसंद है तो आपको cv sign में यह देखनों को मिल जाएगा अच्छा देखनों मिल जाएगा बाकी बात करते हैं तो यह बैक भी आपको ठीक ठाक दे सिट में और वजन में फार्णओं मिलेगा जίसे के आप देख सकते हैं एक में आपको सिंगल s shouldn मिलेगा और दुसरे में स्पिलिट सीट का वजन 142 के जी है और जबकि सिंगल सीट का वजन 140 के जी का है बस सीट में और वजन में थोड़ा फरक देखनों मिलेगा बाकी बात कोई भी फरक देखनों नहीं मिलेगा दोनों वायकों में ना इंजियन स्पेश्पिकरिशन में न तो थैयर डामेंस जो भी कुछ लगबग उनकी वज़न 120 केजी, इसमें आपको एकसो चालिस केजी और बैलिस केजी का वज़न देखनम मिलती है, और इसमें आपको Elrotonic Carburetor Engine देखनों को मिलती है इस वज़े से भी थोड़ी सी इसकी mileage कम है ये दोनों भाई के वे लोग खर सकते हैं जिनें 150cc का pulsar पसंद है पर उनके पास इतना budget नहीं है तो आप खरे सकते हैं 125cc का pulsar आप 150cc का pulsar का मज़ा ले सकते हैं क्योंकि डियाइनिंग देख सकते हैं दोनों भाईकों की मतलब की एक ही जैसा देखनों मिलता है ये जैसे की देख सकते हैं 150cc का pulsar है और ये 125cc का pulsar है कोई फरक नज़र आ रहा आपको लगबग कोई फरक देखनों नहीं नज़र आएगा थोड़ा बहुत फरक देखनों मिल जागा बाकी बाद दोस्तों 125cc और 150cc का pulsar में कोई भी फरक देखनों नहीं मिलेगा हाँ इसमें आपको ABS braking system देखनों नहीं मिलेगा इतना तो इसकी अकिला showroom price है इसकी showroom price लगबग 98,000 तक की पड़ती है जो की on-road price लगबग 1,15,000, 1,16,000 तक की पहुंच जाएगी इस bike की यहाँ पर दोस्तों बात आता है NS 125 में इतना पैसा खर्च कर रहा है तो इसमें आपको मिलता क्या है दोस्तों कह सकते हैं 125cc इंजन में आपको NS 160 और NS 200 का body देखनों मिलेगा बाकी बात इसमें आपको कुछ भी देखनों नहीं मिलेगा features की बात करते हैं तो normally जो features देखनों मिलती है बजार्च की पलसर 125 में वह features इसमें भी देखनों मिलेगा नहीं इसमें आपको fully digital meter देखनों मिलेगा और नहीं इसमें आपको LED headlem मिलेगा mileage की बात करते हैं तो mileage आपको 45 तक की देखनों मिलेगा क्योंकि इस bike की जो वज़न है काफी ज़्यादा है 144 की जिका और इसमें भी fuel injection नहीं आता है electronic carburetor engine देखनों मिलती है इस bike में यहाँ पर दोस्तों मैं कहने चाहूंगा NS 125 में एक साथ 1.5.000 रुपय, 1.6.000 रुपय खच कर रहे हैं तो इसके जगब पर कई और बायके हैं जो कि इससे बड़े CC का engine देखनों मिल जाएगा बजाज के तरब से ही Pulsar 150 Neon ले सकते हैं इसी price range में आपको देखनों मिलेगा और Honda की तरब से Honda Unicorn 160 ले सकते हैं जो कि यह bike भी इसी price range में देखनों मिलेगा NS 160 जितना में आपको देखनों मिलता है उतना ही price range में यह भी bike के आ जाएगा जो कि इन bikeों में आपको थोड़ा सा ज़्यादा powerful engine मिल जाएगा top speed ज़्यादा मिल जाएगा, stability अच्छी मिल जाएगी और सबसे बड़ी बात उसमें आपको ABS breaking system देखनों मिल जाएगा बाकी बात आप देख सकते हैं अगर आपको NS 125 आपको पसंद आता है तो आप खरिद सकते हैं आगे बात करते हैं तो hero की तरफ से आ जाता है glamour X tech इस bike की on road price की बात करते हैं तो यह bike आपको लगबग 99,000 तक की on road price देखनों मिल जाएगा mileage की बात करते हैं तो इस bike में आपको लगबग 60 तक की mileage मिल जाएगी features की बात करते हैं तो इसमें आपको fully digital meter देखनों मिल जाती है साथ में आपको Bluetooth connectivity मिल जाती है information की बात करते हैं तो इसमें आपको real time mileage, distance to MPT, gear position indicator यह सारा information आपको देखनों मिल जाएगा इसके अलाबा इसमें आपको USB charger देखनों मिल जाएगा यानि की अपना phone भी charge कर सकते हैं और इसके अलाबा बहुत सारा features इसमें देखनों मिल जाएगा तो कह सकते हैं Glamour X-Tec एक best option है इस price range में जो की अच्छा खासा आपको इस bike में features देखनों मिल जाता है अब आगे बात करते हैं तो Honda की तरफ से आजाता है SP 125 इस bike की designing देख सकते हैं काफी अच्छा लगता है यह bike और 125 CC में सबसे जादा बिकने वाली bike है अभी तक बाकी बात बात में देखते हैं इस bike की number one position रहती है कि नहीं रहती है क्योंकि TBS की तरफ से rider 125 आगी है तब से इस bike की तोड़ी सी value कम हुई है इस bike में आपको लगबक 60 plus mileage मिल जाएगा क्योंकि इस bike की जो वज़ने काफी कम है 170 kg की बात करते हैं तो इसमें आपको fully digital meter देखनों मिल जाएगा इसमें आपको Bluetooth नहीं मिलेगा information की बात करते हैं तो इसमें आपको real time mileage distance to MPT average mileage gear position indicator इको इंडिगेटर बहुत सारा information देखनों मिल जाएगी प्राइज की बात करते हैं तो यह bike भी आपको लगबक 98,99 तक की देखनों मिल जाएगा on road प्राइज आखरी और छटे नमर की बात करते हैं तो TBS की तरफ से new novelly launch हुई है TBS Radar 125 यह दोस्तो 125 सिसी में सबका बाप है features के मामले में यह bike में आपको बहुत सारा features देखनों मिल जाएगा जो की 125 सिसी में किसी भी bike में इतने सारा features देखनों नहीं मिलती है इसकी designing देख सकते हैं काफी खतरनाग लगता है जैसे के आप देख सकते हैं look designing और features के मामले में दोस्तो 125 सिसी में सभी का बाप है यह bike बागी बाद दोस्तों आगे चलके यह bike कितनी कमाल करती है यह देखना बागी है इसकी on road price के बाद करते हैं तो यह bike आपको लगबग 94,000 पेसी लेकर 1,1,2,000 तक की चली जाएगी mileage इस bike में लगबग आपको 60 पलस मिल जाएगा features के बाद करते हैं तो इसमें आपको काफी advanced meter console देखनों मिल जाती है जैसे का आप देख सकते हैं पर इसमें आपको Bluetooth connectivity नहीं मिलेगा लेकिन information आपको बहुत सारा देखनों मिल जाएगा जैसे की real time mileage, distance to MPT, gear position indicator and shift guide, top speed recorder इस bike में आपको dual ride mode देखनों मिल जाएगा, eco mode और power mode eco mode में आपको ज़्यादा mileage मिलेगा और power mode में top speed ज़्यादा मिल जाएगा इसके अलाबा under seat storage मिल जाएगा, USB port मिल जाएगा यानि कि अपना phone भी charge कर सकते हैं तो कह सकते हैं features के मामले में सबसे आगया है यह bike 125cc segment में तो यह bike एक best option है 125cc में इस price range में जो कि आपको अच्छे कासे price, features, mileage अच्छा कासा देखनों मिल जाती है और designing भी काभी अच्छा देखनों मिल जाती है बाखी बात दोस्तों अब बात करते हैं compression में कौन से bike कौन से मामले में आगे होता है तो अगर आप top speed के साथ जाना चाते हैं यानि कि आपको bike में ज्यादा top speed चाहिए तो बजाज की तरफ से कोई भी bike ले सकते हैं pulsar single seat या फिर double seat या फिर NS 125 आपको top speed ज्यादा मिल जाएगा stability अच्छा मिल जाएगा तो अगर आप top speed के साथ जाना चाहते हैं तो बजाज कब pulsar 125 खोई भी खरीद सकते हैं initial pickup में SP 125 और TBS radar 125 आगे निकल जाएगा तो अगर आप initial pickup अच्छा चाहते हैं तो SP 125 या फिर radar खरीद सकते हैं mileage की बात करते हैं तो SP 125 और TBS radar में आपको अच्छा-कासा mileage देखने को मिल जाएगा लगबक 60 plus mileage देखने को मिल जाएगा तो आप अगर mileage के साथ जाना चाहते हैं तो ये दोनों बाइकों आप खरीद सकते हैं इसके अलावा resale value की बात करते हैं तो तीनों Indian company पे भारी परतन अगर आ रहा है Honda SP 125 की resale value थोड़ी सी अच्छे मिल जाएगा तो इसे में अगर आप बाद में bike को बेचना चाहते हैं तो SP 125 अब खरीद सकते हैं resale value दोस्तों आपको लगबक सभी bikeों में ठीक ठाक देखनों मिल जाएगा पर SP 125 में आपको तोड़ा सा अच्छा खासा resale value देखनों मिल जाएगा glamour यहाँ पर रह गया है दोस्तों glamour की बात करते हैं तो यह एक normal bike है इसमें आपको ना ज्यादा top speed मिलेगा और नहीं इसमें आपको ज्यादा initial pickup देखनों मिलेगा तो खरिद सकते हैं glamour भी एक ठीक ठाक है इसमें आपको बलूबूद connectivity वगरे मिल जाती है इसकी build quality अच्छी होती है तो खरिद सकते हैं दोस्तो 125 CC में कौनसी bike आपको पसंद है और किसे खरिदना चाहेंगे comment करके हमें जरूर बताएगा अगर ये वीडियो पसंद आईए है तो वीडियो को लाइक केजिएगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिएगा अगर कोई मन में सवाल हो तो comment करके पूछ चकते हैं मैं उसकी जवाब देनी की पूरी कोशिश करूँगा वीडियो देखने के लिए धन्यबाद थैंक्यू जैहीं